Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक ज़बरदस्त हेयर रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो ग्रे हेयर पर तो काम करेगी ही करेगी, पर उसके साथ साथ अगर बाल बहुत ही ज़्यादा पतले हैं या बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं या बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो उन पर भी गजब का रिजल्ट देगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है और उसके बाद देखेंगे कैसे लगाना कैसे है। सबसे पहले लेंगे लोहे का बर्तन। लोहे का बर्तन लेना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, प्लीज़ इस बात का ध्यान रखें। अब इसमें हम डालेंगे दो छोटे चम्मच चाय पत्ती, मतलब टी लीव्स। जो भी हमारे घरों में चाय पत्ती होती है हम उसे लेंगे। चाय पत्ती ना ही सिर्फ बालों के कलर को डार्क करती है बल्कि बालों में थिकनेस भी देती है क्योंकि इसमें कैफीन होता है। उसके बाद इसमें डालेंगे छः से सात लौंग। लौंग वो भी बालों को डार्क करने के साथ साथ बालों को थिक भी बनाते हैं। अब लेंगे यहाँ पर आंवला। देखिए इस वक्त इन ग्रीन आंवला का सीज़न चल रहा है तो अगर ये मिल जाए तो सबसे अच्छा है। अगर बाय चांस आपके पास नहीं मिल नहीं है तो एक मुट्ठी आप लेंगे ड्राई आंवला, ठीक है, या फिर आंवला पाउडर जो भी हो आपके पास। अगर आंवला पाउडर आप ले रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें प्लीज़ कि वो किसी अच्छी कंपनी का हो। जैसे मैं फिर से यही कहूँगी कि अगर फ्रेश आंवला मिले तो बहुत ही ज़्यादा बेटर है। मैंने चार आंवला को अच्छी तरह से वॉश करके और उन्हें ग्रेट करके इसमें डाल दिया है आंवला, जिसे हम इंडियन गूसबेरी भी कहते हैं। ये बालों को जड़ों से काला बनाने के साथ साथ बालों को मजबूत बनाने के लिए एक सुपर फूड है हमारे बालों के लिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग एक मुट्ठी के जितनी करी पत्ता, मतलब curryleaves. मैंने यहाँ पर फ्रेश curryleaves लिया है। ये भी प्री मेच्योर ग्रे हेयर को ट्रीट करने के साथ साथ बालों में बहुत ही ज़्यादा थिकनेस देता है कड़ी पत्ता। मैंने यहाँ पर फ्रेश कड़ी पत्ते का यूज़ किया है। अगर फ्रेश हो तो वो ले, नहीं है तो आप सूखा हुआ कड़ी पत्ता भी यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे hibscus. मेरे पास hibscus के फ्लावर्स थे जो मैंने सुखा कर रखे थे, लगभग आठ से दस फ्लावर्स है ये। अगर फ्रेश हो तो सबसे बेस्ट है, नहीं तो इस तरह से सूखे फ्लावर हो तो वो भी ले सकते हैं, नहीं तो लगभग दो चम्मच के जितना आप hibscus के फूलों का पाउडर लेंगे। अगर आप आंवला पाउडर ले रहे हैं तो लगभग चार चम्मच लेंगे, ठीक है। आंवला की मात्रा यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे, दो चम्मच डालेंगे hibscus पाउडर के। Hibscus जो कि बालों को natural कलर डाई देता है, बालों के कलर को डार्क करने के साथ साथ बालों में थिकनेस देता है, उसके साथ साथ बालों को कंडीशनिंग भी करता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग दो छोटे चम्मच के जितनी kalonji. Kalonji जो सफ़ेद बालों से लेके गंजेपन की समस्या को ख़त्म करता है।
अब लेंगे हम यहाँ पर hibscus की लीव्स। देखिए, अगर बाय चांस किसी के पास नहीं है तो आप इसे स्किप करें, पर अगर है तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें। ये नहीं सिर्फ प्रीमेच्योर ग्रे हेयर के लिए गज़ब का काम करती है, बालों को थिकनेस देती है, बल्कि बालों को बहुत ही ज़्यादा सिल्की, शाइनी, स्मूथ बनाती है, क्योंकि इसमें नेचुरल कंडीशनर की प्रॉपर्टीज़ होती है। मैंने क्या किया है, लगभग पंद्रह से सत्रह लिए हैं hibscus के लीव्स, उन्हें अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। मेरे पास hibscus का पौधा है तो मेरे पास hibscus की लीव्स बारह ही महीने रहती ही रहती है। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हो सके तो आप एक hibscus का एक पौधा ज़रूर लगा लें घर में, क्योंकि हमें जो पत्तियां हैं वो बारह ही महीने मिलती है। यही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। मैंने क्या किया, hibscus के लीव्स को अच्छी तरह से वॉश करके और इस तरह से तोड़ तोड़ कर डाल दिया, जैसे इसका पूरा बेनिफिट हमें यहाँ पर मिले। अब सब चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है। अब इसमें डालेंगे हम लगभग दो ग्लास के जितना पानी। यहाँ पर जो पानी था वो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था मेरा, आप लगभग डेढ़ ग्लास यहाँ पर पानी का डालें, ठीक है। इतनी जितनी मैंने चीज़ें ली है उसके हिसाब से आप अपने बालों के लेंथ और वॉल्यूम के हिसाब से सब चीज़ें कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस रेमेडी को आप स्टोर करके लगभग 10 से 12 दिनों तक रख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें मैंने पानी डाल दिया है, इसे ढककर आपको ओवरनाइट कम से कम ज़रूर रखना है। अगर टाइम है तो 24 घंटे रखें, नहीं तो ओवरनाइट ज़रूर रखें। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। ये देखिए, ये कुछ इस तरह का दिखेगा, क्योंकि हमने इसे आयन में डाला है। ये आयन फोर्टिफाइड हो गया है, मतलब इसमें आयन के पूरे जो गुण हैं वो आ गए, क्योंकि आयन की कमी से हमें प्रीमेच्योर ग्रे हेयर का प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा होता है और आजकल ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। मुझसे पर्सनली भी कुछ बात करते हैं जो कि बहुत ही परेशान है समय से पहले अपने बालों को सफ़ेद होने के लिए। अब हम क्या करेंगे, इन सब चीज़ों को डालेंगे ग्राइंडर जार में। उसके बाद इसे बहुत ही अच्छी तरह से ग्राइंड करके हम इसे बिल्कुल अच्छी तरह से छान लेंगे। ये आपको ऐसे यूज़ नहीं करना है, आगे मैं और बताऊंगी कि कैसे यूज़ करना है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ आप बने रहें, ठीक है। मैंने जैसे पहले भी कहा है कि अगर आप इसके लगाने के साथ साथ अपनी डाइट का ध्यान रखें, एक्सरसाइज का ध्यान रखें, तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा ही होगा। और सबसे बड़ी बात तो विश्वास रखें और पेशेंस रखें, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें थोड़ा सा टाइम तो लेगी ही लेगी और उसके साथ विश्वास भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैंने क्या किया, इसे अच्छी तरह से छान लिया है। अब इसमें आपको डालना है लगभग दो चम्मच की जितनी कॉफ़ी। देखिए, कॉफ़ी एक ज़बरदस्त डाई है हमारे बालों के लिए और उसके साथ साथ बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल भी है। ठीक है, ये बालों में थिकनेस भी देती है। अगर बड़ी एज वाले भी इस रेमेडी को लगाते हैं तो उनके बालों का कलर भी धीरे धीरे डार्क ज़रूर होगा। पहले जैसे मैंने कहा कि थोड़ा सा पेशेंस रखें, ठीक है। चाहें तो इसमें थोड़ा सा आप और आंवला पाउडर को रोस्ट करके और अच्छे रिजल्ट के लिए डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर आज नहीं डाला है। अब मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरह से तब तक बॉईल किया, जैसे मैंने पहले कहा था आपको, आप इसमें थोड़ा सा पानी कम ऐड करना, पहले लगभग डेढ़ ग्लास करना, ठीक है। मुझे थोड़ी देर ज़्यादा बॉईल करना पड़ेगा, पड़ा था। ये कुछ इस तरह का दिखेगा जैसे एक लिक्विड कलर है। इसे अच्छी तरह से अपने बालों के जड़ों में खास करके लगाएं और जिस दिन आप इसे लगाएं उस दिन आप शैम्पू बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं, नहीं है तो दो तीन घंटे रखें, ठीक है। और फिर मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें।